कच्चे तेल के निर्यात में कटौती करेगा रूस। रूस ने अगले महीने यानी अगस्त से कच्चे तेल के निर्यात में पाँच लाख बैरल प्रतिदिन की कटौती करने की घोषणा की है दोस्तों। रूस के उप प्रधानमंत्री अलेक्जेंडर नोवाक ने सोमवार को कहा कि अंतर्राष्ट्रीय तेल बाजार में संतुलन बनाए रखने के लिए निर्यात में स्वैच्छिक कटौती का फैसला किया गया है। हालाँकि नोवाक के प्रवक्ता ने रूस की ओर से तेल उत्पादन में इतनी मात्रा में कटौती से इनकार किया है। दरअसल रूस और सऊदी अरब मिलकर वैश्विक स्तर पर कच्चे तेल के मूल्य में बढ़ोतरी करना चाहते हैं। इसी को लेकर रूस ने निर्यात में कटौती का फैसला किया है दोस्तों। इससे पहले सऊदी अरब ने भी उत्पादन में 10 लाख बैरल प्रतिदिन की स्वैच्छिक कटौती की अगस्त में जारी रखने की घोषणा की थी। अभी सऊदी अरब प्रतिदिन 90 लाख बैरल कच्चे तेल का उत्पादन कर रहा है। सऊदी अरब के बाद रूस दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा तेल निर्यातक है। 27 जून को सऊदी अरब के crown prince Mohammed bin Salman ने रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से बातचीत भी की थी। रूस और सऊदी अरब की घोषणा के बाद वैश्विक बाजारों में कच्चे तेल के मूल्य में तेज तेजी दर्ज की गई थी। पश्चिमी देशों के प्रतिबंध के बावजूद दोस्तों रूस का तेल निर्यात मजबूत बना हुआ है। रूस ने इस वर्ष के अंत तक अपने तेल उत्पादन में पाँच लाख बैरल प्रतिदिन कटौती की घोषणा की है। इस वर्ष में रूस का तेल उत्पादन पचानवे लाख प्रति बैरल प्रतिदिन था दोस्तों। भारत की तेल कंपनियों ने रूस को युआन में भुगतान शुरू किया। भारत की तेल कंपनियों ने रूस को युआन में भुगतान किया है। भारत की तेल कंपनी ने तेल आयात के लिए रूस को चीन की मुद्रा युआन में भुगतान शुरू कर दिया है। सूत्रों के अनुसार पश्चिमी देशों के प्रतिबंध के बाद रूस और इसका तेल खरीदने वाली कंपनियाँ भुगतान के लिए डॉलर के इतर वैकल्पिक तरीकों का इस्तेमाल इस्तेमाल कर रही हैं। प्रतिबंधों के बाद भारत रूस के तेल का सबसे बड़ा खरीदार के तौर पर उभरा है दोस्तों। साथ ही भारत प्रतिबंधों में बदलाव के बीच भुगतान के तौर तरीके के बारे में भी सोच रहा है।